असलाम लेकुम, स्मार्ट प्रिक्टिकल्स में आज हम बायो का एक्सपेर्मेंट नंबर 4.5 प्रफॉर्म करेंगे बायो के एक्सपेर्मेंट नंबर 4.5 में हमने टॉनी सिटी का इफेक्ट प्लांट सेल और ऐनिमल सेल के उपर इप्जर्फ करना है तो आज की एक्सपेर्मेंट नंबर 4.5 के पार्ट A में हम ngày 1 प्रिगे और उनके उपर सलूशन की ढिफेर्ट Crash का क्या effect है इसको observe करेंगे हम solution sugar solution भी ले सकते हैं और salt solution भी ले सकते हैं और इन solution की different concentration का क्या effect है animal cell का उपर इसको observe करेंगे सो आज की experiment के लिए जो हमें operators चाहिए हमें compound microscope, three cover slips हमें चाहिए, three glass light चाहिए, हमें marker चाहिए और इसके लावा dropper हमें चाहिए इसके लावा जो chemicals हमें चाहिए उन में blood drop शामिल है और इसके लावा हमें solution चाहिए जिनकी concentration different होनी चाहिए और solution sugar solution भी हो सकते हैं और salt solution भी ले सकते हैं तो procedure में हम सबसे पहले क्या करेंगे हम तीन glass lights लेंगे और तीनों glass light को हम marker से mark कर देंगे slide A, slide B और slide C फिर हमने हर slide के साथ एक काम करना है हमने पहले क्या करना है हमने finger tip में सुरा करना है और blood निकालना है और हर slide पे हमने blood drop डानना है और फिर slide पे blood drop डानना के बाद हमने एक और slide लेनी है या cover slip ले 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 आ और उसकी मदद से हमने जो blood drop है उसको हमने slide के उपर spread करना है और फिर हमने तीनो स्लाइट के अपर जो है वो इसी तरीके से blood drop spread किया है स्लाइट A, स्लाइट B और स्लाइट C स्लाइट A में हमने 0.1% source solution डालना है और ये solute जो है ये environment में कम होगा तो ये hypotonic environment होगा और स्लाइट B में हमने 0.9% source solution डालना है और ये isotonic environment के लाएगा और स्लाइट C में हमने 5% source solution डालना है ये hypertonic solution के लाएगा इस solution में environment में solute की concentration जादा होगी फाइफ मिनट के बाद फिर हमने तीनो स्लाइट को बारी-बारी microscope के lens के जरी हमने observe करना है तो observation जो हम note on करेंगे जो slide A है जो के hypotonic solution हमने environment में hypotonic solution बनाया था so environment में solute कम था और cells के अंदर solute जादा था so solvent always follow solute जहां solute जादा होगा solvent वहाँ move करेंगा और solvent यहां पर water है water universal solvent है तो water के करेंगा वह environment से move करेंगा cells के अंदर as a result जब cells के अंदर solvent जादा होगा तो cell swell कर जाएंगे और फिर brush spread जाएंगे so isotonic solution मतब जो second slide में क्या किया था हमने 0.9% solute solution डाला था इसे लिए solvent जो है वो equal amount में cell के अंदर और cell के बाहर move कर रहे थे और as a result जो cells की shape जो थी वो बढ़करा रही थी जबकि हाइपरटोनिक solution में क्या होता है हाइपरटोनिक solution में हमने cells के बाहर जादा solute रखा है और cells के अंदर solute की quantity कम है अब solvent में हमेशा follow करना है solute को so water cell के अंदर से जो है वो बाहर की तरफ move करेगा क्योंकि बाहर जादा solute मुझूद है as a result जब cell में से water या solvent निकलेगा तो cell शिन कर जाएंगे so आज के experiment का जो result है क्या है कि हाइपरटोनिक solution में क्या होता है कि cell के बाहर solute कम होता है और cell के अंदर solute जादा होता है जिसकी वज़ए से बाहर से solvent side के अंदर move करेगा और as a result cell जो है वो swell कर जाएगा और पर brush कर जाएगा और arbuses में भी क्या-क्या वो swell होके फिर उसके बाद brush होके isotonic solution में क्या होता है cell के अंदर red blur cells के अंदर जितना solute था उतना ही red blur cells के बाहर था और इसी वज़ए से उन्होंने अपनी position और shape बढ़कर आ रखी जबके hypertonic solution में क्या हुआ कि बाहर solute जादा होने की बज़ए से cell का solvent भी बाहर की तरफ move कर गया जिसके वैसे cell श्रिंक कर गया कर दो कर दो